इनका कहना है कि भाजपा ने अपने नेताओं का विकास किया है अपने नेताओं का विकास किया है नमस्कार भारत एक सोच के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सोनु यादव और आज हम पहुचे हैं बदायू की बिलसी विधान सवा में और दोस्तों होने वाली है खास चर्चा दो हजार बाइस के इलेक्शन को लेकर कि दो हजार बाइस में कौन मुख्मंत्री वनने वाला है योगी जी ही मुख्मंत्री रहेंगे क्या योगी सरकार के 63 साल का कारीकाल भी फूरा हुगया है तो डो हजार बाइस यह की जनता क्या सोचती है तो सब से पहले हम आप से चाहेंगे भारति इंतर्पाटी पताधिकारी भी है योगी सरकार 3-4 साल का कैसे देखते हैं योगी जी जी कि कि साड़े-चार साल हो गए कैसे देखते हैं देखिए योगी जी की साड़े-चार साल अभी हुए है कली हुए है उसका उन्होंने जो काम किया है बो एक अभूतपूर काम किया प्रदेश पर में और यह कायरा ना कि उनके लिए सरफस्वेश मुकमंत्री का भी खिताब मिल च गुंडाराज को खतं करेंगे वर्श्टाचार को खतं करेंगे और भर्पूर्व विकास करेंगे उसी उद्देश को लेकर योगीजी ने अपने तो लगातार आरूब लगा रहा है कि भाजपा सरकार में तमाम अत्याचार हुआ है महलाओं के साड़ियां खीचे गई कारूर विवस्ता दौस्ता बिलकुन ऐसा नहीं है आखड़े के जाप से यह बात नहीं है जब पहले आप जाएंगे चाह साड़ी-4 साल पहले भाजपा से अलग सरकार हुआ करती थी तो किस प्रकार का प्रदेश बर्मा बातावन था लोग घरों सो भार नहीं निकल पाथ जो है प्रदान मंत्री जी का जनम दिन साइद के कोई प्रदान मंत्री मोदी जी है जिनका जनम दिन जो है बेरोजगार दिवस के रूप मना देखिए ऐ बारत पर नाम है इनका कहना है कि देश जो है मोदी जी के नितत्व में नंबर एक पर है क्या कहते हैं उत्तर प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी के यह जनपत बदाई में यह उपी के अंदर कोई ऐसी बड़ी परियोजना सारी इसकी सारी पुरारी परियोजना पर शलन्यास और उदगाटन किये जा रहा है हमारे असाफ से साड़े चार साल योगी जी फेल मुख मंत्री नहीं है अखले स्यादब बेस्ट मुख मंत्री का खि जाने यह जोट जोटी सरकार आपके आप किसने जी की नेतत में देश बहुत तरक्की कर रहा है इस सारा को जूट है और यहां की जनता जो है बेंजी के लिए देख रही है बिलती का सारा विकास बेंजी का कराई हुआ है अगर आप योगी जी की कह रहा है तो साड़े चार साल में योगी जी जिरा से गड़े नहीं पर पाए हैं तो किस उम्मीद के साथ आदमी देख सकता है अंकड़े अलग दिखाए जाते हैं जनता के जो भी चीज़ बताती है वो जनता बताती है बिलसी आने को अगर आठ बजे के बाद कोई आदी में हिलक गया बदाई बिलस मंतरी बनेंगे कि यह जाती पाट जी के साड़े-चार साल पूरे हो गए साड़े-चार साल में हमारी विलसी कोई भी विकाज नहीं हुआ दो हजार बाइस में किसे आशीरवाद देखें आप बाइस हजार में तो जहीं है कि अप जो होगा वह जीते हैं अकले सी सरकार बनेगी अच्छा आप बताए दो हजार बाइस को लेकर क्या मूड है जनता का बहिए आपकी बार तो बदलाव चाह है कि भाजपा ने जो है अपने नेताओं का बिकास किया है और इनकी वात्का समर्तन कर रहा हूं नेताओं नेताओं कि सभी के लिए कारे के लिए बचनबद्द हैं भाजपा ने सभी इसानों के लिए किसानों के लिए जब पिछली सरकारे थी तो हमारा अंबिया पर ब्लॉक डार्क जुनमता किसी भी किसान का ट्यूवल कनेक्शन नहीं हो रहे थे उसके बावजूद हमारी योगी जी अवाए तो पूरे उत्तर प्रदेश में कनेक्शन खोले और किसानों के लिए सचाई विवस्ता मुईया गर आई आप क्या कहना चाहेंगे दो जार वाइस को लिए क्या मूड है जनता का उत्तर प्रदेश के अंदर पुना योगी जी की सरकार फिराएगी साड़े तीन सो से कम सीट है इस बार फिर नहीं आएंगी क्यों कुई समाज बादी पार्टी को लोग जान चुक है ये गुंड़ा लगरदी के लावा कुछ नहीं जानते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर 2017 से पहले राष्टे में निकलना वदूबर था पता नहीं कव लूट हो जाए क्या हो जाए किसी के साथ कुछ पता भी नहीं था आदमी स्रक्षद मैसे उस कर रहा है जिए जिनसे आप सबसे ज्यादा जो किरायम था वो जीरो परसेंट पर लागर रख दी तो बहुतर प्रदेश के अंदर सबसे ज्यादा एम से देने वाले कोई मुक्मंत्री हैं तो योगी आदेत नाते हैं पांच एम सपरकारी चल ला है दूसरा उत्तर प्रदेश के बन गए वह अरे एकदम इन्होंने तो नेव रगगई दूसरी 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 पृत्यक जले के अंदर आघटाने का मरे यह पुरानी सरकारों की बदोलत मरे क्योंको नोंने जिस अब तक तो को सहें अब आज सार साल का सब्सक्राइब करेंगे सो नंबर की गाड़ी उत्तर प्रदेश के अंदर अकले से आदम ने चलाई थी अकले से आदम नहीं जाएगी पुलिस घर घर जाएगी और आज सब्सक्राइब करेंगे सो नंबर खड़ी मिलती है 108 नंबर खड़ी मिलती है इनकी सरकार ने के वह नाम बदलने का काम किया है सो नंबर से 112 नंबर कर दी कौन सी उपलब्दी उत्तर प्रदेश के अंदर या कोई बड़ी पर्योजना बताएं माननी हमारे साथी बेवेक राठ जंता का तो मूड बना चुकी है जंता अपना क्या मूड बना चुकी समाजवादी सरकार आ रही है समाजवादी सरकार क्यों आ रही है के पास कोई मुद्दा है नहीं केवाल यह कहते मंदर मस्जिद की राजनीती करते हैं और हमें मंदर नहीं चाहिए हमें स्कूल चाहिए मंदर में विकारी पैदा होते हैं और स्कूल में आएस पीसेस प्रणा है कि भाजपा सिर्फ मंदर मंदर में राजनिती कि यह होता तो मंदर की पटक्षिप जो किया जिससे लिए कराया है जिससे के हमेशा के लिए राम मंदर का मुद्दा खट्म कर दिया और विकास कारी के लिए भी उन्होंने काम किये हैं घूटे बादे करें आप पैट्रोल के दाम देख लिए डीजल के दाम देख किसान मर रहा है किसान को सब्सक्राइब करेंगे आज पैट्रोल सो रुपए डीजल 90 रुपए कि यूवा सोच है वो समाजवादी पार्टी के साथ है इन्हों ने जो बादे किये हैं वो बिलकुल जूटे बादे किये हैं क्यूंकि अभी तक कोई भी बैकंसी जितनी आई है उनमें समय फीस कटी है लेकिन बैकंसी कोई भी पूरी नहीं हुई है तो आप लोगों ने Two-Z हैं मिलेंगे तब तक आप देखते लिए भारत एक सोच के अबना पसंद मुहित के साथ सोनुई आदा हो बतायों दोस्तों यूपी की धुवाधार राजनितिक खबरों के लिए भारत एक सोच को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाईए क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे चलते हैं जै भीम जै भारत